हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है चुंबक। बात करते हैं इसकी खोज की, तो ये दो हज़ार वर्ष पूर्व यानी कि दो हज़ार वर्ष पहले ही खोजा जा चुका था। यह किस स्थान पर खोजा जा चुका था, तो ये मैग्नीशिया नामक स्थान पर जा खोजा जा चुका था। इसका रंग कत्थई था, तो इसका नाम उसी स्थान पर पड़ गया जैसे मैग्नीशिया नामक स्थान पर यह खोजा गया था, तो मैग्नी मैग्नेटाइट इसका नाम पड़ गया। इसके मैग्नेटाइट का सूत्र होता है F E three O four. अब बात करते हैं किस आकार में पाया गया था, लिक्विड में पाया गया, ठोस में पाया गया था। ये पाया गया था आकार बात करते हैं तो इसका आकार था पत्थर के आकार का, यानी कि ठोस आकार का था। बात करते हैं चुंबक की परिभाषा की। चुंबक की परिभाषा यह कहलाती है कि किसी लौहयुक्त धातु को अपनी तरफ आकर्षण करने का गुण तथा उसको स्वतंत्र रूप से बांधकर, डोरी में बांधकर लटकाने पर उत्तर और दक्षिण दिशा में हमेशा स्थिर होता है, वो चुंबक कहलाता है। बात करते हैं इसकी गुण। अगर इसको आप, इसके दो ध्रुव होते हैं, पहले ध्रुव एन, उत्तरी ध्रुव होता है एन और दक्षिणी ध्रुव होता है एस। गुण नंबर दो की, तो इसके समान ध्रुव प्रतिकर्षण करते हैं और असमान ध्रुव आकर्षण। जैसे कि ये चुंबक है, जैसे कि ये चुंबक है, इसका ये एन पोल हो गया और ये एस पोल हो गया। अगर अगर इस इसको आप इस साइड से तोड़ देंगे तो ये फिर ये एस पोल बन जाएगा, ये एन पोल बन जाएगा, तो ये आपस में ये चिपक जाएगा, यानी कि आकर्षण होगा, इसमें आकर्षण होगा। अगर अगर इसी को आप यहाँ पे चेंज कर देते हैं, जैसे ये ये दो चुंबक लिया आपने और इसका ध्रुव एन हो गया, इसका भी एन हो गया, तो ये दूर की तरफ भागेगा, ये प्रतिकर्षण करेगा, ये प्रतिकर्षण करेगा। बात करते हैं गुण नंबर थर्ड की, तो ये विपरीत विपरीत ध्रुवों के सामर्थ्य एक समान होती है। जैसे कि अगर ये एस पोल है और एन पोल है, अगर इसकी सामर्थ्य का मतलब होता है उसकी ऊर्जा, उसमें उसमें स्थित ऊर्जा यानी कि शक्ति, शक्ति को बोलते हैं सामर्थ्य, तो उसी को उसे कहते हैं। अगर इसमें जितना ऊर्जा इस एन पोल में होगा उतना ही ऊर्जा एस पोल में भी होगा। अब बात करते हैं फोर्थ नंबर गुण की, तो ये समय के साथ इसकी सामर्थ्य घटती जाती है, यानी कि इसकी शक्ति समय समय के साथ धीरे धीरे क्षीण होती जाती है। ये समय धीरे धीरे एक समय इस ऐसा आएगा कि ये काम करना बंद कर देगा, इसका जो सामर्थ्य है, ऊर्जा है, इसकी शून्य हो जाएगी। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।